नमस्कार, मैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार आपका JK Biology Class में स्वागत करता हूं। और आज के हम इस वीडियो में RBC Membrane Protein के बारे में सरल भाषा में सीखेंगे और देखेंगे किस तरीके के सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो आरबीसी में जो मेम्ब्रेन प्रोटीन पाए जाते हैं, अगर उनकी बात करें तो पूरे प्रोटीन का मोर देन 60% जो प्रोटीन है मेम्ब्रेन में लोकलाइज होते हैं और कुछ महत्वपूर्ण प्रोटीन जैसे spectrin, Glycophorin और Band3 पाए जाते हैं और इसके काम के बारे में भी हम लोग देखेंगे। तो आरबीसी का काम हम लोग जानते हैं कि आरबीसी जो है ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करने में इन्वॉल्व होता है। क्यों? क्योंकि आरबीसी में बहुत सारे हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं और हीमोग्लोबिन बेसिकली ऑक्सीजन को बाइंड करते हैं और एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट करने की कोशिश करते हैं। अब हम लोग यहाँ पर उसके प्रोटीन के बारे में देखते हैं। Spectrin, spectrin प्रोटीन को आप देख सकते हैं, Band3 प्रोटीन को देख सकते हैं, band protein trans membrane protein है और Glycophorin जो है ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है और दो प्रोटीन देख सकते हैं जो साइटोसोलिक फेस में है, ankyrin और spectrin, ये प्रोटीन को आप देख सकते हैं। आइए हम लोग इसे कुछ फंक्शनल एस्पेक्ट और इससे महत्वपूर्ण बातों को हम लोग देखते हैं। सबसे पहले spectrin प्रोटीन को देखते हैं जो मेजर कंपोनेंट है आरबीसी का। तो spectrin क्या है? साइटोस्केलेटन प्रोटीन है, ध्यान रखना ये पूछा जा सकता है, साइटोस्केलेटन प्रोटीन है, non covalently associated with the cytosolic site. Non covalently मतलब यह कोवेलेंट बॉन्ड से नहीं टूटा हुआ, जुटा हुआ है, नॉन कोवेलेंटली, इसको आसानी से निकाला जा सकता है, प्यूरिफाई किया जा सकता है। दूसरा जो प्रोटीन है Glycophorin, तो ग्लाइकोप्रोटीन क्या है कि आप देख सकते हैं कि ये सिंगल अल्फा हेलिक्स प्रोटीन होता है। Glycophorin जो है सिंगल अल्फा हेलिक्स प्रोटीन है और साथ साथ में यह सिंगल ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन भी है। क्यों? क्योंकि एक ही ट्रांसमेम्ब्रेन डोमेन इसमें पाए जाते हैं। और ये प्रोटीन क्या होते हैं? हाईली ग्लाइकोसाइलेटेड प्रोटीन होते हैं। हाईली ग्लाइकोसाइलेटेड मतलब इस प्रोटीन पर बहुत सारा कार्बोहाइड्रेट मोइटीज पाए जाते हैं। अब हम लोग देखते हैं Band3 प्रोटीन के बारे में। एक और महत्वपूर्ण बात है, सबसे पहले ग्लाइकोप्रोटीन प्रोटीन का जो ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन है उसका सीक्वेंसिंग किया गया था मेम्ब्रेन प्रोटीन में। Band3 क्या है? मल्टीपल पास ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन है, मतलब कि multiple pass not a single pass, मतलब मल्टीपल जो है पास इस तरीके से ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन है। और इसका फंक्शन काफी महत्वपूर्ण है। ये करता क्या है कि आपका जो H C two H C O three जो बाइकार्बोनेट आयन बनता है उसको क्रॉस करता है, आउटसाइड करता है इन एक्सचेंज ऑफ क्लोराइड। कि अगर आपका आरबीसी है वो CO2 को भी ट्रांसपोर्ट करने की कोशिश करता है, जब करता है तो HCO3 को बाहर निकालता है, इसके बदले क्या है, क्लोराइड आयन को अंदर में लेता है। एक और प्रोटीन है एनक्रेन, जो भी क्या है, स्कफोल्डिंग प्रोटीन है, और ये काम क्या करता है, मेम्ब्रेन बाउंड प्रोटीन को लिंक करने की कोशिश करता है साइटोस्केलेटन से। आइए हम लोग कुछ और समझते हैं इससे संबंधित सवाल को। यह सवाल CSIR में 2016 में पूछा गया है और यह कहता क्या है कि अगर आप कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और उसमें देख रहे हैं कि red blood cells are subjected to lysis and any unbroken cells are removed by centrifugation, और लाइसिस करने के बाद अनब्रोकन सेल को आप सेंट्रीफ्यूगेशन से निकाल लीजिए। Supernatant was taken and centrifugation higher speed पर, और pellet are extracted 5 molar NaCl। तो बता रहा है कि कौन सा प्रोटीन स्पेक्ट्री सुपरनेटेंट में मौजूद होगा। तो पहले बात ये आप प्रोटीन देखिए, Band3, Glycophorin और जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर, ये सारे जो प्रोटीन हैं ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है, इसको आप आसानी से निकाल नहीं सकते हैं। लाइसिस करने के बाद ये क्या रहेंगे, हमेशा मेम्ब्रेन में ही रहेंगे, जबकि Spectrin क्या है आपका, नॉन कोवेलेंटली एसोसिएटेड प्रोटीन है, तो इसको आसानी से सुपरनेटेंट में मौजूद हो जाएगा। दूसरा जो सवाल है कि Glycophorin है only hydrophobic domain able to sperm phospholipid bilayer only, और इसमें पूछा जा रहा है कि इसमें कितने हाइड्रोफोबिक डोमेन पाए जाते हैं। तो मैंने बात किया है कि Glycophorin में सिंगल ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, 1 होगा। आप देख सकते हैं सिंगल ट्रांसमेम्ब्रेन प्रोटीन होते हैं, ध्यान रखना इस बात को। अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको नया वीडियो की सूचना तुरंत प्राप्त हो। और thank you for watching the video. अपना कमेंट कमेंट लिखना ना भूलें। Thank you once more.